हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे HDFC bank को। तो स्टॉक का प्राइस 1606 के अराउंड चल रहा है और आप देख रहे होगे कि स्टॉक एक बढ़िया अच्छे से मोमेंटम में घूम रहा है अपना मस्ती में। इतना प्यार है इस स्टॉक को सपोर्ट रेजिस्टेंस से कि कहीं जाना ही नहीं चाहता है चैनल छोड़ के, तो उसी चैनल में ये ट्रेड कर रहा है। बस कंसोलिडेशन का मोमेंट देखो अभी तो अब सिर्फ पंद्रह दिन से कंसोलिडेशन ही कर रहा है। और उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए ऐसे ही अच्छे एनालिसिस के लिए। तो आप देखोगे कि अगर स्टॉक यहाँ कंसोलिडेशन के बाद अगर नहीं टिक पाता है तो आपको मोमेंटम दिखेगा 1536 के आसपास, तो आप वहाँ बाय करिए, because वहाँ अगर आप बाय करोगे तो ये ऊपर की रन आपको बहुत अच्छी मिलेगी। ऑलमोस्ट आपका आप पाओगे कि इधर पे आपके करीब 11 से 12 परसेंट का रिटर्न आपको ईजिली देखने को मिल जाएगा। अब इन स्टॉक की बात ये रहती है कि ये जितना टाइम कंसोलिडेशन में रहते हैं उतना ही इनको भागने में मज़ा आता है। फिर आप देखोगे कि यहाँ से आप पाओगे तो स्टॉक पर डे अपर में ग्रीन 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 कैंडल बनाता जा रहा है और सिर्फ पंद्रह सौ साढ़े पंद्रह सौ से स्टॉक को, को सत्रह सौ पहुँचने में ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। ऑलमोस्ट ये दस दिन के अंदर पंद्रह सौ सत्रह सौ में पहुँच गया। तो जितना ये कंसोलिडेशन लेंगे उतना ये भागने का मोमेंटम भी दिखा देते हैं। बड़े स्टॉक है, मार्केट कैप्चर भी इनका बड़ा रहता है, तो ये सेफ स्टॉक होते हैं कहीं ना कहीं। आप इनमें ईजी ट्रेड कर सकते हो, टेंशन फ्री भी रहते हैं इन स्टॉक्स में। तो HDFC bank की कहानी ऐसी है, ऊपर ये रेजिस्टेंस को बहुत रिस्पेक्ट दे रहा है, उससे निकलने का मन ही नहीं कर रहा है इसका, चाहे लोग जितनी कोशिश कर लें। और नीचे अभी सपोर्ट में आर सपोर्ट बराबर ले रहा है। वीकनेस स्टॉक की अगर कहीं होती है तो वीकनेस का लेवल इधर पंद्रह सौ का जब ये लेवल ब्रेक कर ब्रेक करेगा तभी इसकी वीकनेस होगी, वो अभी दिखता नहीं है। बट हाँ फिफ्टीन हंड्रेड के लेवल के अगर ये अंदर आता है साढ़े पंद्रह सौ तो बाय ज़रूर करिएगा, आपको एक अच्छा मोमेंटम देखने को ज़रूर मिलेगा। और अगर यहाँ से ये अभी भी ऊपर रिवर्स मार जाता है तब भी मैं यही कहूँगा कि थोड़ा इसको देख लीजिए, जब एक आध दो दिन अगर ये सस्टेन कर जाता है सोलह सौ बाईस के लेवल को, तब आप बाइंग शुरू करिएगा ऊपर के लिए। और उसमें भी मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, बाइंग सिर्फ सत्रह सौ के लेवल तक ही रखिएगा, because stock को बड़ा पक्का वहाँ पर एक रेजिस्टेंस फेस ज़रूर होगी। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.